हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज की वीडियो में आपको मैं बताऊंगी बटरफ्लाई टॉप की कटिंग करना बहुत ही आसान और सरल तरीके से। तो इसे बनाने के लिए मेरे पास दो मीटर कपड़ा है। सबसे पहले कपड़े को फोल्ड करके सीधा करेंगे। तो इस टॉप में सबसे पहले हम कोटी की कटिंग करेंगे, बाद में हम इसकी फ्रिल की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए कपड़े को इस तरह से सीधा करके बिछा लें। इसमें हम दोनों पार्ट एक साथ कटिंग करेंगे। तो इसके लिए कपड़े को दोबारा से फोल्ड करें और सीधा कर लें। तो इस तरह से मैंने कपड़े को चार बार फोल्ड कर लिया है। ये हमारे चार पार्ट हैं फोल्ड में। तो अगर कपड़ा ऊपर से ऊंचा या नीचा है तो ऊपर से सबसे पहले कपड़े को सीधा करें। तो इस तरह से स्केल रख के कपड़े को सबसे पहले मैं सीधा करूंगी। इससे जो हमारा टॉप है ऊपर की साइड से एकदम बराबर आएगा। अब देखिए इसमें जो हम नेक बनाएंगे वो आगे की तरफ से मैं पाँच इंच बनाऊंगी और पीछे की तरफ से तीन से चार इंच इसकी गहराई रखूंगी। तो इसके लिए जो शोल्डर रखूंगी वो मैं साढ़े छः इंच पर रखूंगी और नीचे की तरफ पौने छः इंच पर निशान लगा लें। ऊपर की साइड से पौना इंच कम करते हुए नीचे की तरफ निशान लगाएंगे और आर्म होल की लेंथ मैं इसमें सात इंच रखूंगी। तो जो आर्म होल बनाएंगे वो हम इसमें थोड़े लूज बनाएंगे। शोल्डर की तरफ से आधा इंच नीचे की तरफ डाउन कर दें और ऊपर वाले निशान को नीचे वाले निशान से इस तरह से मिला दें। जितना भी आपका चेस्ट साइज है उससे एक इंच लूज रखते हुए चेस्ट साइज पे मार्किंग कर लें। टॉप हम थोड़ा लूज बनाएंगे तो हमारा जो टॉप है वो थोड़ा लूज ही अच्छा लगता है, फिटिंग में अच्छा नहीं लगने का। तो ये आर्म होल की गोलाई दे दें और पौना इंच एक्स्ट्रा बैक पार्ट में इस तरह से गोलाई दे दें। तो ये हमारे बैक पार्ट की गोलाई हो गई आर्म होल की। अब जो इसमें देखिए जो मैं गला बनाऊंगी उसकी जो मैं चौड़ाई रखूंगी वो मैं साढ़े तीन इंच रखूंगी और गहराई इसकी पाँच इंच पे निशान लगा लें। इसका बॉक्स बना के राउंड नेक की शेप दे दें। तो ये हमारे शोल्डर और आर्म होल की मार्किंग हो गई। अब जो कोटी की लेंथ रखेंगे तो मैं इसमें कोटी की लेंथ तेरह इंच रखूंगी। तो तेरह इंच हम लेंथ रखेंगे, उसमें डेढ़ इंच हम मार्जिन रखेंगे। तो टोटल हम साढ़े चौदह इंच पे निशान लगाएंगे। एक इंच हमारा ऊपर और नीचे की तरफ stitching में जाएगा, आधा इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे। तो इस नए मार्क को सीधा कर लें इस तरह से। अब देखिए जितनी भी कमर है उससे हमें एक इंच एक्स्ट्रा आगे की तरफ मार्किंग कर लेनी है। एक इंच एक्स्ट्रा हम इसलिए करेंगे क्योंकि हम इसमें प्लेट लगाएंगे बीच में, तो उसमें हमारा कवर हो जाएगा।
और यहाँ से हमें पौना इंच ऊपर की तरफ़ इस तरह से गोलाई लगा लेनी है। इससे जो हमारी कोटी है, वो एकदम परफेक्ट आएगी बनने के बाद। अब इसमें जो पीछे वाला गला बनाएँगे, वो आगे वाले गले से छोटा बनाएँगे। तो जो हमने आगे वाले गले पे मार्किंग करी है, उससे ढाई इंच ऊपर की तरफ़ निशान लगा के गोल गले की मार्किंग कर लें। ये हमारे बैक नेक की हम कटिंग करेंगे जब हम बनाएँगे। तो देखिए, ये हमारे कोटी की कटिंग हो गई। अब हमें इसे क्या करना है, जो हमारा बैक पार्ट है, उसे हमें फ्रंट पार्ट से आधा इंच शोल्डर की तरफ़ से एक्स्ट्रा रखना है, क्योंकि हम इसमें छोटा नेक बना रहे हैं, इसलिए हमें बैक पार्ट आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है। तो जब हम कटिंग करेंगे तो इसे हम निकाल देंगे। अब इसके अंदर से एक पार्ट निकाल लें और ये जो हमारा पार्ट है, इसमें हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये एक जो हमने आधा इंच ऊपर की तरफ़ मार्किंग करी थी, इसे कट करके निकाल दें और आर्म होल भी कटिंग करके निकाल लें। तो ये हमारे फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई और जो हमने पहले पार्ट निकाला था, ये हमारी हो गई बैक पार्ट की। अब हम करेंगे इसमें फ्रिल की कटिंग। तो, तो फ्रिल की कटिंग करने के लिए कपड़े को फोर फोल्ड कर लें। तो जो इसमें मैं फ्रिल बनाऊँगी वो मैं बिना प्लेट वाली फ्रिल लगाऊँगी, तो इसलिए मैं जो फ्रिल की कटिंग करूँगी वो अम्ब्रेला स्टाइल में कर, कटिंग करूँगी। तो इसके लिए कपड़े को फोर फोल्ड कर लें। अगर सिंगल फोल्ड में निकालेंगे तो जो हमारी फ्रिल बनेगी उसमें कम प्लेटें पड़ेंगी, और अगर फोर फोल्ड करके निकालेंगे तो जो हमारी फ्रिल बनेगी वो बनने के बाद बहुत ही फ्लावर्टी लुक में नज़र आएगी। तो देखिए जो हमारा कपड़ा फोर फोल्ड है उस पर इस तरह से पाँच इंच पे निशान लगा लें। तो जो हमारी कमर है वो उन्नीस इंच है, जो उसकी गोलाई है, तो एकदम इसे बराबर में मार्क करना है। अब हम यहाँ से इसे नाप लेंगे तो ये हमारा कितना आता है, तो उन नौ नौ दूनी अट्ठारह, तो हमारा अभी एक इंच और कम है, तो हमें इसे आगे की तरफ और एक्स्ट्रा करके मार्किंग कर लेनी है। हमें जो इसकी गोलाई रखनी है वो उन्नीस इंच रखनी है। तो ये हमारा फोल्डेड में आया साढ़े आठ इंच, तो साढ़े आठ इंच का जो खुल के होगा वो उन्नीस इंच होगा। तो देखिए जो हमारे टॉप की लेंथ है वो मैं इक्कीस इंच रखूँगी। तो जहाँ पे हमने ये गोलाई में निशान लगाया था वहाँ पे हमें साढ़े बारह इंच पे इंच टेप को रखना है और बाईस इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे, एक इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि हम नीचे से फ्रिल को फोल्ड करेंगे। तो ये जो हमारी टोटल लेंथ है ये हमारी इक्कीस इंच हो जाएगी बनने के बाद। तो नीचे की तरफ से भी हम गोलाई में दस दस इंच पे इस तरह से मार्किंग कर लें और इसकी कटिंग कर लें। तो दस इंच की हमने फ्रिल काटी और तेरह इंच की हम कोटी बनाएंगे तो हमारा हो गया तेईस इंच। अब बाकी का हमारा सिलाई में जाएगा और हम फोल्ड करेंगे तो हमारा बनने के बाद इक्कीस इंच ही बनेगा। अगर आप लेंथ ज़्यादा रखना चाहते हैं तो ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो देखिए ये जो हमारी फ्रिल है ये एकदम से इस तरह से आएगी, बहुत ही सुंदर लगेगी बनने के बाद।
यहाँ पे हम इसे इस तरह से अटैच करेंगे कोटी में। अब मैं आपको बताऊंगी इसकी स्लीव की कटिंग करना। तो जो इसकी स्लीव बनाऊंगी वो भी मैं इसमें बटरफ्लाई स्लीव लगाऊंगी। तो इसकी स्लीव की कटिंग करने के लिए कपड़े को दोबारा से, ये हमारा कपड़ा फोर फोल्ड है, हमें इसे दोबारा से ऐसे ही फोल्ड करके बिछा लेना है। और इसकी स्लीव की लेंथ साढ़े आठ इंच पे निशान लगा लें। साढ़े आठ इंच पे निशान लगाएंगे गोलाई में हम आगे की तरफ भी। इस तरह से बराबर निशान लगाते हुए इसे राउंड में मिला लेंगे और कटिंग करके इसे अलग करेंगे। तो ये हमारी बटरफ्लाई स्लीव बनेगी। अब हमें क्या करना है, जो हमने स्लीव कटिंग करी है उसे हमें बीच में से पकड़ना है और ऊपर की तरफ साढ़े तीन इंच ऊपर की तरफ उठा के इस तरह से रख लेना है। और जो हम आर्म होल में सेट करेंगे उसके लिए कॉर्नर पर से दो इंच पर निशान लगा के इस तरह से गोलाई में इसकी कटिंग कर लें। ये हमारा यहाँ से आर्म होल में सेट होगा। तो जो हमारी कम साइड है वो नीचे की तरफ आएगी और जो ज़्यादा वाली साइड है वो ऊपर की तरफ आएगी। तो इस तरह से हमारी बटरफ्लाई स्लीव बनके रेडी है। बनने के बाद ये हमारी इस तरह से आएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।